नमस्कार आपके साथ मैं हूँ जोति सिंग हाजीर हूँ एक ऐसी खबर के साथ जो काफी चर्चाओं में है पूरे देश में आजकल कंगना रनौत के मुद्दे ने हाई तौबा मचा रखी है एक तरफ कंगना की जिद तो दूसरी तरफ श्यूसेना की कारिवाहियों ने पूरे देस में अपने सियासत खेल रही है उस पर कंगना के ऊपर जो कारिवाही हुई है उसे पूरी तरह से जायज और सही ठहरा रहे है बता दे कि कंगना एक विवाद अस्पद अभिनेतरी रह चुकी हैं कभी उनका नाम आदित्य पंचोली के साथ जुड़ा फिर विवाद हुआ फिर आगे कंगना रनौत ने एक से बढ़कर एक फिल्म में अपने दम पर हिट करवाई जिसके बदोलत बॉली बुड में ही नहीं बलकी अभिने की दुनिया में भी उनका नाम उचाईओ पर पहुशने लगा फिर अलग अलग चीजों को लेकर कंगना रनौत कभी विवादों में रितिक रोसन की मामलों में घिरी रही तो कभी अन्यमुद्दों को चर्चा में लेकर घिरी रही अन्यमुद्दे यानि बीफ जैसे सनवेदन सेल मुद्दे पर कंगना रनौत ने खुल कर अपनी राय रखी थी कि मुझे बीफ खाना पसंद है जबकि उनके घर वाले कत्ता ही नहीं चाहते थे कि कंगना इस तरह की हरकते करें जैसा कि हमने बताया कि कंगना एक विवादा अस्पद अभिनेतरी रही है हाल ही में सुसान सिंग राजपूत के आत्महत्या के मामले जिस तरह से दिन पर दिन नए नए दाव पेंच में फस्ते जा रहे हैं नए नए खुलासे हो रहे हैं ड्रक्स कनेक्सन भी जुड़ चुका है जिस तरह से रिया चक्रवर्ती को परिशान किया गया मीडिया चैनलों के दोरा उसके खिलाब भी देश में उबाल देखने को मिल रहा है बॉलिबुट का वो धड़ा जो खुल करके रिया के मामले में कुछ भी कहने को तयार नहीं था अब वो भी सतह पर आ गया है और अपनी राय शुमारी कर रहा है और रिया को कहीं न कहीं जायस ठहरा रहा है इसी बीच कंगना रनोत के आक्रमक रवये के वज़े से बाते लगातार बिगड़ते चली गई कंगना रनोत मुंबई से बाहर थी उन्होंने मराठा प्राइट को लेकर एक से बढ़कर एक विवादा असपत बयान दिये हलाकि कंगना मराठा नहीं है यानि मराठी नहीं है कंगना हिमान्चल की रहने वाली है कंगना ने जहांसी की रानी का किरदार निभाया और ये एतिहासिक किरदार था उस किरदार में कंगना ऐसे रची बसी कि उन्हें एहसास होने लगा कि वो भी जहांसी की रानी है और वो भी कुछ उसी तरह से कर सकती हैं जिस तरह से जहांसी की राणी ने अंजाम दिया था अंग्रेजों के खिलाप अपने कर्म को लेकिन कंगना शायद ये भूल गई कि रील लाइफ और रियल लाइफ में बहुत अंतर होता है कंगना किसके हाथो की कट्पुदली बनी हुई है ये कयास लगाए जा रहे हैं और हाल फिलाल इस पूरे मामले में करड़ी सेना का समर्थन हो रहा है चाहे बैक डोर से बीजेपी का सपोर्च रहा हो कंगना को लेकर कंगना के उपर बीजेपी समर्थित या बीजेपी एजेंडा को आगे बढ़ाने की जो आरोप लगते रहे हैं कहीं न कहीं ये बात सत्य साबित हो रही है इन सभी के बयानों की वज़े से कंगना को Y-plus-3D की सेक्योरिटी देने के मामले ने भी तूल पकड़ लिया है लोग सोशल मीडिया के तमाम प्लेटफॉर्म पे कंगना के Y-plus-3D को उनकी सेक्योरिटी मिली है उसको लेकर भी सवालिया निशान खड़ा कर रहे हैं आखिर कंगना को क्यूं ये सेक्योरिटी दी गई क्यूं देश के जो टैक्षपेयर हैं उनके पैसो का दुरूपयोग हो रहा है वहीं अगर बात करें BMC की तो BMC ने बताया कि दो साल पहले भी कंगना को नोटिस दिया गया था उनके बंगले में नकसे के अनुरूप जो डिजाइन बनवाया उसके अनुरूप उसकी बनावट नहीं थी उसको बनाया नहीं गया था जिसको ले करके BMC पहले से ही नोटिस देता रहा बताया जाता है कि तब भी कंगना ने अदालत की शरड ली थी बता दे कि बुद्धवार को जब BMC ने कंगना रनौत के सपने का महल या यूं कहें कि उनके खुबसूरत आशियाने को एक पल में बुल्डोजर के द्वारा गिरा दिया तो कंगना का एक अलग ही उतार देखनों के मिला और गुस्य से हुई लाल पीली कंगना ने उद्धो सरकार के लिए तू मेरा क्या उखाड लेगा जैसे अबशब्ध भासा का प्रियोक किया उसके बाद कंगना का कहना है कि उनको इस बारे में समय पर नहीं बताया गया और इस बार भी उन्होंने हाई कोट की सहायता ली ताकि BMC की कारवाही पर रोक लगाई जा सके